नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya टाइम्स और आपके साथ मैं श्रेया। दो साल पुराने रेत खनन नियम निरस्त करने के प्रस्ताव को लेकर आज Madhya Pradesh में शिवराज सिंह चौहान सरकार की कैबिनेट होने जा रही है। इस अनुमान के मुताबिक इससे खजाने में 300 करोड़ रुपए आएँगे। केंद्रीय योजनाओं के लिए आपसी सहमति से जमीन मिलेगी। दरअसल Madhya Pradesh सरकार दो साल पुराने रेत खनन नियम को निरस्त करने जा रही है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मंगलवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव पर चर्चा होगी। खनिज विभाग के इस प्रस्ताव को मंजूरी मिलते ही सरकार के खजाने में 300 करोड़ रुपए आएँगे। सरकार ने नए नियम लागू कर दिए हैं, लेकिन पुराने नियम को निरस्त नहीं किया था। इसके कारण यह उस अवधि की रॉयल्टी के रूप में पंचायतों और निकायों में जमा राशि राज्य के खाते में जमा नहीं हो पाई थी। Madhya Pradesh में राष्ट्रीय राजमार्ग, रेलवे सहित केंद्र सरकार केंद्र सरकार के अन्य विभागीय उपक्रमों के लिए भूमि की व्यवस्था करने में अब कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके लिए शिवराज सरकार 2014 की भूमि क्रय नीति में संशोधन करने जा रही है। इसमें अभी आपसी सहमति से सिर्फ प्रदेश के विभाग और उपक्रमों के लिए जमीन लेने का प्रावधान है। संशोधन के बाद इसके दायरे में केंद्र सरकार के सभी विभाग और उपक्रम भी आएँगे। संशोधन का प्रस्ताव राजस्व विभाग की ओर से कैबिनेट में प्रस्तुत किया गया है। नगरीय विकास एवं आवास विभाग के अवैध कॉलोनियों को नियमित करने के लिए Madhya Pradesh नगरपालिका विधि संशोधन अध्यादेश 2021 लागू करने के प्रस्ताव स्वीकृत दिए गए हैं। इसी तरह अध्यात्म विभाग Madhya Pradesh विनिर्दिष्ट मंदिर विधेयक 2019 को वापस लिए जाने के निर्णय को अनुसमर्थन के लिए रखे, रखेंगे और सिंगरौली जिले में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के उपभोक्ताओं को फोर्टिफाइड चावल वितरित किया जाएगा। इसके लिए चावल को आयरन, फोलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व से युक्त करके वितरित किया जाएगा। इससे एनीमिया और कुपोषण जैसी स्वास्थ्य समस्याओं के निदान में मदद मिलेगी। योजना में आने वाले खर्च का 75% हिस्सा केंद्र सरकार और शेष 25% राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। बैठक में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लागू की जाने वाली इस योजना पर विचार करके निर्णय लिया जा सकता है।